गाइस 9 सितंबर को फिफ्टी फोर्थ GST Council की मीटिंग है और उसके अंदर जीएसटी में क्या-क्या अपडेट्स आए उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला अपडेट जो आया वो नमकीन एंड एक्सर्टेड एक्सपेंडेड सेविंग्स जो फूड प्रोडक्ट जो होते थे जिसपे 18% रेट लगता था, जो एचएसएन आपका है 19059030, तो ये एचएसएन कोड जिसपे 18% का रेट लगता था इस पे अब 12% रेट कर दिया गया है जो फ्राइड नमकीन्स वगैरह होती हैं उसके ऊपर। इसके अलावा जो 5% वाला रेट हुआ करता था अनफ्राइड और अनकुक्ड स्नैक, स्नैक्स के ऊपर, वो अभी भी 5% ही रहेगा। तो ये वाला एचएसएन कोड जिस पे 18% लगता था, ये वाली नमकीन को अब 12% में क्लासीफाई कर दिया गया है। इसके अलावा, और ये प्रोस्पेक्टिवली होगा, फ्यूचर के लिए होगा, और जो पह-, पहले के होंगे वहाँ पर आपका 18% ही लगेगा, तो फ्यूचर के लिए यहाँ पर 18% लगेगा एज एंड when इसकी नोटिफिकेशन आती है। तो जैसे इसकी नोटिफिकेशन आएगी तब ये 12% लगना स्टार्ट हो जाएगा। काउंसिल ने रिकमेंड कर दिया तो बहुत जल्दी इसके रेट भी आपको कम मिल जाएंगे। सेकंड है कैंसर के ड्रग्स के लिए भी यहाँ पर जीएसटी का रेट यहाँ पर, अ, कम किया गया है। तो ये वाली तीन, अ, यहाँ पर दवाइयाँ लिखी हुई हैं, ये एट, अ, 12% इस पर रेट लगता था, इस पर अब जो है 5% का जीएसटी रेट लगाया जाएगा, तो इसको रिड्यूस किया गया है। थर्ड है metal scrap. So metal scrap के ऊपर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म जो है वो अप्लाई किया जाएगा metals on supply of metal scrap by unregistered person to registered person, providing, provided that the supply take the registration as and when it cross threshold limit and the recipient who is liable to pay RCM shall pay tax even if supplier is under threshold. So, देखिए सिंपल सा कंसेप्ट है यूआरडी परचेज के ऊपर। वैसे तो यूआरडी परचेज पे कोई आपको आरसीएम लगता नहीं है, लेकिन स्पेसिफिक गुड्स के केस में यहाँ पर जो है आपका आरसीएम लगाया जाता है। तो अब उसके अंदर आपको इंक्लूड करना पड़ेगा मेटल स्क्रैप भी। मेटल स्क्रैप अगर आप एक अनरजिस्टर्ड पर्सन से परचेज करते हैं तो आपको वहाँ पर, और वो अनरजिस्टर्ड है तो उस केस में आपको वहाँ पर आरसीएम में यहाँ पर लायबिलिटी पे करनी पड़ेगी। साथ ही में 2% TDS भी काटा जाएगा, will be applicable on supply of, uh, metal scrap by registered person in case of B2B supply. इसके अलावा to clarify that room mounted, uh, air conditioner for railway would be classified under HSN number 8415 attracting rate 28% का जीएसटी वो अट्रैक्ट करेगा। कार एंड मोटरसाइकिल की जो सीट्स हैं ये यहाँ पर, यहाँ पर उन्होंने क्लासीफाई किया है कि जो कार की सीट्स जो कि एचएसएन नंबर 9401 के अंदर आती थी वहाँ पर 18% का रेट लगाया जाता था, लेकिन आपको भी पता है जो व्हीकल होता है, मोटर व्हीकल गाड़ी होती है, उस पर हमारा 28% जीएसटी लगता है। तो गवर्नमेंट ने यहाँ पर क्या बोला कि जो आपकी कार की सीट्स हैं उस पर भी अब हम 18% से 28% ही टैक्स आपको देना पड़ेगा। जब कार के ऊपर 28% दे रहे हो तो उसकी सीट्स के ऊपर भी 28% दे दो। तो भैया नोटिफिकेशन आने से पहले पहले सीट चेंज करवा लो अपनी गाड़ी की, करवानी है तो सस्ते में काम हो जाएगा, अदरवाइज फिर 10% का जीएसटी आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। The, uh, this is uniform rate. इन्होंने क्या बोला कि भाई आ, आपका जो है 28% रेट लगता है गाड़ी के ऊपर भी, तो गाड़ी की जो सीट्स हैं उसके ऊपर भी हम 28% जीएसटी यहाँ पर लगाएंगे। इसके अलावा लाइफ एंड हेल्थ इंश्योरेंस के ऊपर काफ़ी चर्चा, हॉट टॉपिक ये बना हुआ था कि इस पे जो है आप जीएसटी को माफ़ कर दो, लाइफ इंश्योरेंस और हेल्थ इंश्योरेंस पर जीएसटी आप मत लो। तो इसके ऊपर जो ये बोल रहे हैं कि हम जो है पूरी चर्चा करेंगे। इन्होंने एक कमेटी बनाई है, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर की जो है यहाँ पर, अ, एक, अ, जो इसको चेक करेंगे कि इस पर क्या, और अक्टूबर एंड तक इसकी रिपोर्ट आएगी, उसके बाद नेक्स्ट, अ, मीटिंग के अंदर इसके ऊपर डिस्कशन किया जाएगा कि क्या हमको ये एग्जाम करना है या नहीं करना है। Transportation of passenger by helicopter से जो ट्रांसपोर्टेशन होता है, तो यहाँ पर गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी 5% का rate on the transportation of passenger by helicopter on sheet share basis and to regularize the GST for past period. Past period as it is रहेगा, लेकिन अब फ्यूचर में जब ये नोटिफिकेशन आएगी तो 5% का GST लगाया जाएगा आपका जहां पर हेलीकॉप्टर सीट शेयरिंग बेसिस पर, और जो चार्टेड प्लेन होंगे वहां पर 18% का GST लगाया जाएगा। ठीक है। Flying training courses, flying training courses जो कि DGCA के द्वारा अप्रूव्ड है उसको एग्जाम्प्ट किया है, उस पर कोई भी GST नहीं लगाया जाएगा। उसके बाद supply of research and development की सर्विसेज जो कि एक ऐसी एंटिटी दे रही है जो कि रजिस्टर्ड है section number twenty thirty five of income tax act 1961 में जो एंटिटी रजिस्टर्ड है, तो उसको उसकी जो सप्लाईज होगी वो अब एग्जाम्प्ट होगी। जो भी वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट की सर्विसेज दे रही है वो एंटिटी, उस पर GST नहीं लगेगा अब। उसके बाद प्रेफरेंशियल लोकेशन चार्जेस जो होते हैं, जब भी आप घर लेने जाते हैं, कोई भी अपार्टमेंट लेने जाते हैं, तो उस अपार्टमेंट में अगर आपको प्रेफरेंशियल लोकेशन चाहिए कि मेरे को तो टॉप का चाहिए, मेरे को तो नॉर्थ वेस्ट साइड का चाहिए, इस साइड का चाहिए, तो जो बिल्डर है वो एक प्रेफरेंशियल लोकेशन चार्ज PLC जिसको बोला जाता है वो उसके ऊपर इम्पोज करता है। तो क्वेश्चन is this कि PLC charge के ऊपर GST क्या लगाया जाएगा। कंस्ट्रक्शन सर्विस के ऊपर GST 5% let suppose लगता है, लेकिन PLC charge जो है वो एक काइंड ऑफ सर्विस हो गई, तो उस पर 18% लगेगा या कितना GST का रेट वहाँ पर लगाया जाएगा। तो ये थोड़ी सी कंफ्यूजन थी, तो यहाँ पे गवर्नमेंट क्लैरिफाई करेगी कि जो PLC charges होते हैं वो आपके कंसिडर किए जाएंगे, आपका कंपोजिट सप्लाई के अंदर ही आएगा। तो जो आपका कंस्ट्रक्शन का रेट होता है, लाइक 5% रेट अगर आपका लग रहा है, तो उस केस में भी 5% का GST आपका वहाँ पर लगाया जाएगा, उसको कंपोजिट सप्लाई ही माना जाएगा, मिक्स सप्लाई नहीं क्लासीफाई किया जाएगा। ये क्लैरिफिकेशन आएगी। एफिलिएशन की जो सर्विसेज होती हैं, जैसे CBSE affiliated school है कोई या गवर्नमेंट एफिलिएटेड स्कूल है कोई, तो उस केस में टू यहाँ पे भी क्लैरिफिकेशन गवर्नमेंट देगी कि जो एफिलिएशन की सर्विसेज होती हैं, वो जो CBSE है वो एफिलिएशन फीस चार्ज करती है उनसे, तो provided by educational boards like CBSE are taxable, वो टैक्सेबल होती हैं। However to exempt affiliation service provided by state state और central education board, education council and other similar placed body school prospectively. अब जो है गवर्नमेंट ने बोला है कि हम उनकी जो एफिलिएशन की सर्विसेज होती हैं इसकी फ़ीस को, एफिलिएशन सर्विसेज को अब हम क्या कर रहे हैं, एग्जाम्प्ट कर रहे हैं, तो उस पर अब टैक्स नहीं देना होगा प्रोस्पेक्टिव बेसिस पे। पास्ट में जो ट्रांजैक्शन हो गया वो एज it is रहेगा, उसमें कोई भी चेंज नहीं है। तो जब इसकी नोटिफिकेशन आएगी उसके बाद से एग्जाम्प्ट हो जाएगी एफिलिएशन वाली सर्विसेज भी। अच्छा, उसके बाद to clarify by way of circular that the affiliation service provided by universities to their constitute uh, constitute college are not covered within the, within the ambit of exemption provided to education institution in the notification number 12 by 2017 and GST at the rate 18% is applicable on the affiliation service provided by these universities. तो यहाँ पर स्कूल के लिए यहाँ पर एग्जाम्प्ट कर दिया है, स्कूल के लिए जो एफिलिएशन सर्विस है वो तो यहाँ पर एग्जाम्प्ट कर दिया, लेकिन कॉलेजेस भी एफिलिएशन सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी है तो उसके कई सारे कॉलेजेस होते हैं, है ना। तो वो जो कॉलेजेस जो एफिलिएशन फीस दे रहे हैं फॉर एग्जाम्पल दिल्ली यूनिवर्सिटी को, वहाँ पर एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, वहाँ पे 18% जीएसटी अप्लाई होगा, ठीक है। Import of service by branch office, तो जो इंडिया में ब्रांच ऑफिस जो है, to exempt import of service by an establishment of foreign airline company के केस में खाली एग्जम्पशन दी हुई है, आपको ध्यान रखना है। फॉरेन एयरलाइन कंपनी है और वो इंडिया की ब्रांच को, ब्रिटिश एयरवेज है उसकी इंडिया के अंदर कोई ब्रांच है, तो वो इंडिया, इंडिया जो इंडिया में ऑपरेट कर रही है ब्रिटिश एयरवेज, वो इंपोर्ट ऑफ सर्विस करती है फ्रॉम अ रिलेटेड पर्सन और any of its establishment outside India. तो वो, अ, मान लीजिए यूके की ब्रिटिश एयरवेज से कोई सर्विसेज इंपोर्ट करती है, व्हेन मेड विदाउट कंसिडरेशन, उसका पे कोई कंसिडरेशन नहीं थी, विदाउट कंसिडरेशन कोई सर्विस इंपोर्ट कर रही है वो, the council is also recommended to regularise the past period on as it is basis. तो, अ, फ्यूचर में जो होगा वो एग्जाम्प्ट होगा, और जो अगर पास्ट में उस पर टैक्स लग, लगा हुआ है तो वो वैसे ही लगेगा, लेकिन जब ये नोटिफिकेशन आ जाएगी तो ये सर्विसेज भी एग्जाम्प्ट हो जाएंगी। सिंपल सी चीज़ है, देखो प्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट आ रही है, गवर्नमेंट रेट्रोस्पेक्टिव कोई भी अमेंडमेंट नहीं लेके आ रही है, तो पास्ट में जो भी हुआ है वो एज इट इज बेसिस पर ही रहेगा, फ्यूचर में जो है ये सर्विसेज आपकी जो है वो एग्जाम्प्ट हो जाएंगी और आपको यहाँ पर आरसीएम में टैक्स देने की जरूरत नहीं पड़ेगी इंपोर्ट ऑफ सर्विस वाले केस में। Renting of commercial property important point है। कमर्शियल प्रॉपर्टी अगर आप रेंट कर रहे हैं, इस पर वैसे मैं डिटेल वीडियो बनाने वाला हूँ, बट अगर कमर्शियल प्रॉपर्टी आपकी, आप एक अनरजिस्टर्ड पर्सन हो और आपने अपनी प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री जो है वो कमर्शियल बेसिस पर करा ली कि मैं कमर्शियल प्रॉपर्टी रजिस्टर करवा लेता हूँ और इसको रेंट पे दे दूंगा, तो उस केस में अगर आप किसी रजिस्टर्ड पर्सन को रेंट पर वो प्रॉपर्टी दे रहे हो तो उस केस में उस रजिस्टर्ड पर्सन को आरसीएम में वहाँ पर उसकी लायबिलिटी पे करनी होगी। ये नई चीज़ यहाँ पर ऐड हुई है, to bring renting of commercial property by unregistered person to a registered person under reverse charge mechanism to prevent revenue leakage. अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और आता है कि सर मैंने अपनी कमर्शियल प्रॉपर्टी दूसरे पर्सन को दी, लेकिन वो कमर्शियल प्रॉपर्टी जो दूसरा पर्सन है वो भी अनरजिस्टर्ड पर्सन ही है, मैं भी अनरजिस्टर्ड पर्सन हूँ, वो भी अनरजिस्टर्ड पर्सन है, तो यूआरडी टू यूआरडी सप्लाई जो होगी वो एग्जाम्प्ट होगी, वो यहाँ पर कवर नहीं होगी। उसको आप, उस पर आप आरसीएम कैसे लगाओगे? जो रिसिपेंट है वो भी जीएसटी में रजिस्टर नहीं है तो आप उससे भी टैक्स नहीं ले सकते हो, तो वो यहाँ पर एग्जाम्प्ट होगी। लेकिन जो, अ, अगर रिसिपेंट आपका रजिस्टर्ड है तो रिसिपेंट को यहाँ पर आरसीएम में उसकी लायबिलिटी पे करनी होगी। तो ये एक नया इंपॉर्टेंट चेंज आया है और इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आइए, Ancillary and intermediary service provided by GTA. अब जीटीए की जब आप सर्विस लेते हो तो ऐसा थोड़ी है कि खाली आपको ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस देती है, ट्रांसपोर्टेशन के साथ साथ वो लोडिंग, अनलोडिंग, पैकेजिंग वगैरह की सर्विसेज भी दी जाती हैं। तो गवर्नमेंट ने बोला हम क्लैरिफाई करेंगे कि वो सारी सर्विसेज जो कि ट्रांसपोर्टेशन के दौरान दी गई हैं वो सारी सर्विसेज कंपोजिट सप्लाई के अंदर ही आएंगी और उस केस में वहाँ पर आपका जो भी जीटीए के ऊपर अगर रेट है 5% रेट है तो 5% लगेगा, 12% है तो 12%, जो भी रेट लग रहा है वो रेट आपका अप्लाई होगा। और अगर वो ट्रांसपोर्टेशन के अलावा कोई सर्विस दी जा रही है, जैसे आपने अनलोडिंग के लिए किसी दूसरे ट्रांसपोर्टर को सर्विस दी, अनलोडिंग की, लोडिंग की, तो उस केस में नॉर्मल आपका 18% जो भी रेट है उसका सर्विस का वो रेट लगाया जाएगा। लेकिन अगर वो ट्रांसपोर्टेशन के दौरान दी गई है तो जो जीटीए का रेट वहाँ पर लगाया जाता है, जैसे आरसीएम में 5% लगता है और फॉरवर्ड चार्ज में अगर ऑप्ट करते हैं तो 12% आपका लगाया जाता है, तो वो वाला रेट आपका यहाँ पर कम एज अ कंपोजिट सप्लाई उसको ट्रीट किया जाएगा जो लोडिंग अनलोडिंग की सर्विस आप दे रहे हो ट्रांसपोर्टेशन के साथ में। तो ठीक है, ये क्लैरिफिकेशन एक हमारी इंपॉर्टेंट यहाँ ऐड की जाएगी। इसके अलावा अदर चेंजेस की बात करें तो to regularise the GST liability for the past period 1/10/2021 तक जो हुई है on as it is basis where the film distributor और sub distributor act on a principal basis to acquire and distributed films. तो फिल्म्स के लिए यहाँ पर 1/10/2021 से पहले की जो लायबिलिटी थी वो एज इट इज बेसिस पर ही आपकी रहेगी। और to exempt the supply of service such as application fees for providing electricity connection, rental charges against electricity meter, testing, uh, testing fees for meter, uh, capacitor, labour charges from customer for shifting of meter line, uh, charges for duplicate bill etcetera, which are incidental, ancillary or integral to the supply of transmission and distribution of electricity by transmission and distribution utilities to their customer when provided as a composite supply GST for the past period to be regularized on as it is basis. देखिए पास्ट पीरियड में अगर उस पर जीएसटी आप लगा रहे थे तो जीएसटी पास्ट पीरियड का तो एज इट इज बेसिस पर रहेगा, फ्यूचर में क्या होगा उसको कंपोजिट सप्लाई माना जाएगा। जैसे आप ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जो होता है वो एग्जाम्प्ट होता है जीएसटी से, उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाता है। तो उसकी जो एंसिलरी और रिलेटेड सर्विसेज हैं जो कि ये सारी यहाँ मेंशन की हुई है, लेबर चार्जेस हो गए और आपका ट्रांसफार्मर के चार्जेस हो गए, टेस्टिंग फीस हो गई, इलेक्ट्रिसिटी मीटर की फीस हो गई, इन सभी को कंपोजिट सप्लाई मान करके इस पर भी आपका इसको भी एग्जाम कर दिया जाएगा, इस सर्विसेज के ऊपर भी, लेकिन वो प्रोस्पेक्टिव बेसिस पे आपका किया जाएगा। Measure for facilitating of trade, procedure for condition, procedure and condition for waiver of interest or penalty or both in respect of tax demand under section number 73 of CGST Act 2017, 17, 18, 18, 19 और 19, 20 as per section number 128A of the CGST Act 2017। ये हमारा लास्ट GST Council Meeting के अंदर ही ये इंपॉर्टेंट अपडेट आई थी कि आपके जो 17, 18, 18, 19 और 19, 20 के जितने भी पेनल्टी और इंटरेस्ट है उसको वेव कर दिया जाएगा अगर आप थ्री बी एक स्पेसिफिक डेट तक फाइल करते हो तो यहाँ पर वेवर ऑफ इंटरेस्ट और पेनल्टी मिल जाएगा। इसके लिए मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है, वो आप चेक कर सकते हो। तो ये जो बेनिफिट आपको मिलेगा ये आपका फाइनेंस एक्ट के अंदर डाल, ये नया सेक्शन यहाँ पर ऐड कर दिया गया था, 128 ए के अकॉर्डिंग मिलेगा। इसी से रिलेटेड रूल्स अब यहाँ पर आपके ऐड किए जाएंगे।
और इसका जो पूरा प्रोसीजर है, जो फॉर्म्स हैं, कैसे वो एग्जम्पशन मिलेगी, वो आपको यहाँ पर अब जो है देखने के लिए मिल जाएगा। प्रोसीजरल पार्ट आपका यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा, वो डिस्कशन हुआ है। नेक्स्ट है providing a mechanism for implementation of newly inserted section number sub section 5 और sub section 6 in section number 16 of CGST act 2017। So इसके अंदर क्या था, ये दो नए सेक्शन हमारे ऐड किए गए थे, एक सबसेक्शन 5 था, एक सबसेक्शन नंबर 6 था। तो अब जो है ये इन सेक्शन के अंदर अब आप आईटीसी जो है आप एक स्पेसिफिक डेट से ज़्यादा, जैसे सेक्शन 16(4 था ना, सेक्शन 16(4 का प्रोवाइजो यहाँ पर दिया हुआ था इन्होंने कि अगर आपने वो डेट भी एक्सटेंड कर दी लेकिन 3 भी आपने एक स्पेसिफिक डेट से पहले पहले फाइल कर दी है तो आप उसका क्लेम आईटीसी क्लेम कर सकते हो। तो उसके लिए प्रोसीजर पार्ट जो है, मैकेनिज्म जो है इम्प्लीमेंटेशन का, वो यहाँ पर जो है रूल्स के अंदर अब आपका अमेंडमेंट की जाएगी और जो आपको नेक्स्ट अमेंडमेंट रूल्स मिलेंगे उसमें सारे चेंजेस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इसके अलावा अमेंडमेंट इन रूल नंबर 89 और रूल नंबर 96 के अंदर भी अमेंडमेंट की जाएगी to provide clarification in respect of IGST का जो रिफंड है on export where benefit of concessional या एग्जम्पशन नोटिफिकेशन स्पेसिफाइड अंडर 96(10 का आपने बेनिफिट भी ले लिया और उस केस में आ, आपको जो है रिफंड जो है आईजीएसटी का वो किस तरीके से मिलेगा, तो उससे रिलेटेड क्लैरिफिकेशन जो है वो यहाँ पर आपकी आएगी बहुत जल्दी। उसके साथ साथ कुछ क्लैरिफिकेशंस और आएंगी to remove ambiguity and legal disputes के लिए। यहाँ पर पहली क्लैरिफिकेशन आएगी place of supply in case of advertising services provided by Indian advertising company to foreign entity को जो आपने एडवर्टाइजिंग सर्विसेज दी हैं तो उसके लिए प्लेस ऑफ सप्लाई क्या कंसिडर किया जाएगा, उसके ऊपर यहाँ क्लैरिफिकेशन आएगी। नेक्स्ट क्लैरिफिकेशन है availment of ITC on demo vehicle use by the dealer of the manufacturer. तो जो डेमो व्हीकल आप यूज करते हो तो कई केसेस में क्या हुआ, डिपार्टमेंट ने ये बोला कि भाई डेमो व्हीकल आपने सेल के लिए थोड़ी रखे हैं, वो तो आप उसको यूज़ कर रहे हो, तो आप उसका आईटीसी आप नहीं, वो फर्दरेंस ऑफ बिजनेस में नहीं आता। तो कई नोटिस डिपार्टमेंट ने इस तरीके के इशू किए जो डीलरशिप्स होती हैं उसको, तो उससे रिलेटेड यहाँ पर क्लैरिटी आएगी जिससे लिटिगेशन जो है वो ख़त्म हो सके। और नेक्स्ट है कि place of supply of data hosting services जो कि provided by service provided located in India, India की कोई कंपनी जो कि डेटा होस्टिंग की सर्विस प्रोवाइड कर रही है to cloud computing services provider service providers located outside India जो सर्विस प्रोवाइड की जा रही है, तो उस केस में प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा, because place location of supplier तो आपका इंडिया हो गया, but place of supply India होगा तब जीएसटी लगेगा, अगर इंडिया से बाहर हो गया तो वो एग्जाम सप्लाई के अंदर क्लासीफाई हो जाएगा, जीरो रेट सप्लाई वो कहलाई जाएगी। तो वहाँ पर प्लेस ऑफ सप्लाई को यहाँ पर गवर्नमेंट क्लैरिफाई करेगी। और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चेंज बी टू सी के केस में ई इनवॉइसिंग का चेंज यहाँ पर आया है। तो जीएसटी काउंसिल जो roll out pilot project B to C invoicing, B to C के ऊपर आपकी ई इनवॉइसिंग नहीं होती है अभी तक। अभी कुछ दिनों पहले मेरे पास एक स्टूडेंट का कॉल आया कि सर बी टू सी में अब ई इनवॉइसिंग हम चालू हो रही है। मैंने कहा कहाँ हो रही है भाई, आपने कहाँ सुन लिया, अभी तक तो बी टू सी पे कोई भी ई इनवॉइस नहीं लगती। कह रहा सर वो होती तो है, वो एक कोड सा जनरेट होता है, that is Q R code, जिसको हम डायनामिक क्यू आर कोड बोलते हैं, वो डिफरेंट चीज़ होती है। And e invoicing is a separate thing. So e invoicing की अगर हम बात करें वो केवल बी टू बी इनवॉइसेस पर ही एप्लीकेबल होती है, बी टू सी पर अभी तक कोई भी ई इनवॉइसिंग का कंसेप्ट नहीं था, बट अब गवर्नमेंट रोल आउट करने वाली है कुछ सेक्टर्स के लिए। Following the successful implementation of e-invoicing in B2B sector, the council uh, recognized potential benefit of uh, invoicing in retail sector such as improved ben-, uh, business efficiency, environment friendly, cost efficiency to the business. अरे बिजनेसेस की चिंता मत करो, उनको क्या बेनिफिट हो रहा है आप अपनी चिंता करो, आपको सारा रिकॉर्ड मिल जाएगा आर वन, वहाँ से आपकी आर वन में डेटा आ जाएगा। It would also provide an opportunity to retail customer to verify the reporting of the invoice in the GST return. The pilot will be roll out on a voluntary basis in such sector. अच्छा, वॉलंटरी बेसिस पर बोल रहे हैं, पायलट प्रोजेक्ट आ रहा है, बी टू सी इनवॉइसिंग आ रही है, बट वो वॉलंटरी बेसिस पर होगी। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि अभी मैंडेटरी इनवॉइसिंग की बात तो गवर्नमेंट भी नहीं कर रही है, बिकॉज रिटेल में करना ना थोड़ा सा दिक्कत ये हो जाती है कि रिटेल में इनवॉइसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, छोटे छोटे इनवॉइसेस होते हैं, है ना, तो उसमें किस तरीके से इंप्लीमेंट होगा देखने वाली बात होगी। देखते हैं, अ, क्या लिमिट रखते हैं ये और किस तरीके से इंप्लीमेंट करते हैं। अभी तो वैसे भी वॉलंटरी बेसिस पर रहेगा, तो अभी कोई आपको ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है बी टू सी ई इनवॉइसिंग के लिए। लास्ट है invoice management system and new ledger जो आपका आया है। आई एम एस एक नई फैसिलिटी आपकी जीएसटी के अंदर आ गई है। अब आई एम एस में आपके सारे इनवॉइसेस जाएंगे, जो भी आपके आई टी सी के इनवॉइस हैं, फिर वहाँ से आपका टू बी में जाएगा, जो भी आप एक्सेप्ट करेंगे वो टू बी में जाएगा और टू बी से डेटा फिर थ्री बी में जाएगा। तो इसका भी एक डिटेल स्ट्रक्चर है जो कि मैंने अपनी सेपरेट वीडियो में बनाया हुआ है, उसको आप चेक कीजिएगा आई एम एस की वीडियो को। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा कि 54 GST Council Meeting में क्या-क्या इंपॉर्टेंट अपडेट आए हैं। Thank you so much for joining today's session. Have a great time. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.